यूपी सीतापुर में एक यूवक की बोली मार कर हत्या कर दी गई बोलेरो सवार हमलावरों ने हत्या के बाद कई राउंड हवाई फाइरिंग भी की दिन दहाडे हुई हत्या की घटना से इलाके में संसनी फैल गई घटना के पीछे पुरानी जमीनी रंजिश बताई जा रही है फिलहाल पुलिस घटना को लेकर हर पहलों को लेकर जाच में जुड़ गई है सूचना मिलते ही S.P.R.P. सिंग सहित कई थानों की पुलिस मौके पर पहुँची पुलिस ने मौके से 315 बोर के तीन खोखे बरामत किये प्रत्यक्षदर्शी के मुताबिक हमलावर मृतक के गाउं के ही बताय जा रहे हैं A.S.P. ने घटना के खुलासे को लेकर A.S.P. के नेत्रित्व में 5 टीमें गठिर की है हत्या की यह संसनी खेजवार दाथ हर गाउं थानाक्षेत्र के गोंडब पुर्वा गाउं के पास हुई थानाक्षेत्र की परीद्पुर निवासी हसीव अपने रिश्टेदार के साथ हर गाउं किसी काम के लिए आया था बताते हैं कि हसीब जब वापत घट जा रहा था तभी हर गाउं थानक शेत्र की गोंड़ा पुर्वा गाउं की पास बूलेरू सवार हमलावरों ने हसीब को रोग लिया और उस बर दाबर तोड पाइरिंग शुरू कर दी जिसमें गोली लगने से हसीब की घटना स्थल पर ही मौत हो गई इसके बाद हमलावर कई राउंड हवाई फाइरिंग करते हुए मौके से भाग गए हसीब के रिश्टेदार के मताबिक हमले में पांच लोग शामिल हैं जिसमें गाउं के ही एकरार, कल्लू और जन्नू भी थे वही मौके पर पहुँचे एसपी ने प्रत्यक्षदर्शी हसीब के रिश्टेदार से पूँच्टाच की वही मृतक हसीब के रिष्टेदार के द्वारा बताये गए नामों को लेकर उनकी गिरफतारी के लिए टीमे रवाना कर दी समाचार लिखे जाने तक पेड़ित परिवार के द्वारा तेहरीर नहीं दी गई थी खबर जगत के लिए एलन सिंग की रिपोर्ट अरे नहीं द द खोन फाट आ रहा है तो रखे लोग थे क्या एक लोग वहीं दो द शूलोट थे गष्टा कौन कोश तेह पहले इस समझे लेंगे क्या हो जाए आए पाट लोग वी लोग वचे रहा एख तीन लोग निखे लाए यह धार रहा है है एक दिन और और है, कहा दिखाओं का हम कल्लू कल्लू कहते हैं, कुछी का नाम जानते हैं किसी का? नहीं जानते हैं आप अब देखी नाम केते हैं? हां आप मुखे किते हैं? अब पास लोग